हेलो दोस्तो दोस्तो अगर आप भी IPL के दीवाने हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं IPL के 20 वे ओवर में 30 रन ठोकने वाले एक मातर बल्ले बाच के बारे में दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि IPL जो है लंबे लंबे चको के लिए याद किया जाता है तो IPL में अगर 20 वे ओवर में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्ले बाच के बारे में बात करें तो नमबर 3 पर आते हैं रोहित शर्मा रोहित शर्मा ने 2003 में मुंबई इंडियन्स की ओर से खेलते हुए किंग्स 11 पंजाब की गेंदबाज डेवीड हसी के 20 वे ओवर में 26 रन ठोक दिये थे रोहित शर्मा ने डेवीड हसी के इस ओवर में 3 चक के और 2 चौक के जड़े थे नमबर 3 पर हैं श्रेयस अईयर श्रेयस अईयर ने नमबर 4 की पोजिशन पर खेलते हुए साल 2018 के IPL में दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से कॉल करता है नाइट रैडर के खिलाफ तेंज गेंदबाज शिवम मावी के 20 वे ओवर में 28 रन ठोक दिये थे श्रेयस अईयर ने शिवम मावी के इस ओवर में 4 चक्के और 1 चौका लगाया था दोस्तो अब हम बात करते हैं नमबर 1 बल्लेबाज की जिसने 20 वे ओवर में लगतार 3 चक्के चौके और 2 रन के हिसाब से 30 रन ठोके है दोस्तो वे बल्लेबाज कोई और नहीं भारते टीम के नमबर 7 की पोजिशन पर बल्लेबाजी करने वाले हारदिक पांडिया है दोस्तो अगर बात की जाए हारदिक पांडिया की तो उन्होंने साल 2017 के IPL में मुंबई इंडियन्स की ओवर से खेलते हुए राइजिंग पूने सूपर जाइंट्स के तेज गेदबाज अशोग दिंडा के 20 वे ओवर में 30 रन ठोक दिये थे हारदिक पांडिया ने अशोग दिंडा के इस ओवर में 4 चक्के और 1 चौक के समेथ 30 रन ठोक दिये थे जबकि 2 रन उन्होंने भाग कर लिये थे दोस्तो हारदिक पांडिया के लिए एक लाइक तो बनता ही है और IPL की खबरों के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर आप क्रिकेट के दीवाने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजे जैहिन दोस्तो